Hi everyone, welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। सो, आप तो समझ ही गए होंगे कि आज फिर से मैं आपके सफ़ेद बालों के लिए एक वीडियो लेके आई हूँ। आज की रेमेडी बहुत ज़्यादा अच्छी है दोस्तों, मैं आपके सामने लाइव टेस्ट करके दिखाऊंगी। अभी फ़िलहाल मैं अपने बालों को सुलझा रही हूँ, हेयर पैक आपके सामने लगाऊंगी, वॉश आपके सामने करूंगी ताकि आप देखें कि कैसा result मिला है, कितनी देर में बढ़िया result मिले हैं। यहाँ आप मेरे सफ़ेद बाल देख सकते हैं, ये देखिए इस एक जगह पे मुझे पाँच से छः, छः से सात सफ़ेद बाल हैं, आपको दिखाने वाली हूँ। कुछ दिनों पहले भी मैंने आपके साथ एक ऐसी वीडियो शेयर की थी, लाइव result शेयर किया था जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया था। तो मैंने सोचा क्यों ना एक नए तरीके से दूसरा लाइव टेस्ट करते हैं। ये वीडियो अगर आपसे मिस हो गई है तो इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाकर देख सकते हैं। इसका भी टेस्ट मैंने लाइव किया था, यानी कैमरे के बिल्कुल सामने, पीछे नहीं। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। कैसे आज क्या करना है आपको बताती हूँ। और आज भी मैं आपके सामने ही हेयर पैक लगाऊंगी, आपके सामने ही बनाऊंगी, लगाऊंगी और वॉश भी आपके सामने ही करूंगी ताकि आप देख पाएँ कि किस तरह से result आया है। ये लगाया है मैंने हेयर पैक, इसका result आपको देखने को मिलेगा वीडियो के एंड में। पूरी वीडियो देखिएगा ध्यान से, कैसे क्या चीज़ें करनी है। पसंद आएगी वीडियो तो लाइक एंड शेयर करिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइज आपको याद होगा कि पिछली बार मैंने जो इंडिगो पाउडर यूज़ किया था उसने ज़्यादा अच्छा result नहीं दिया था, तो मैंने अपने लिए मंगाया है ऑर्गेनिक इंडिगो पाउडर इस बार, और ये है from the brand Merlion Naturals. देखते हैं ये कैसा result देता है। दो स्पून आपको इंडिगो पाउडर लेना है। आप क्वांटिटी का ध्यान ज़रूर रखिएगा, जितनी चीज़ें मैंने जिस क्वांटिटी में डाली हैं आपको वैसे ही डालना है। और दोस्तों इंडिगो पाउडर कोई केमिकल नहीं है, क्योंकि केमिकल मैं भी अपने बालों में नहीं लगाती हूँ और ना ही आपको सजेस्ट करूँगी। ये इंडिगो लीफ का पाउडर होता है, इसको हिंदी में नील की पत्तियाँ भी कहते हैं। ये एक नेचुरल लीफ का पाउडर होता है। बट कोई भी नई चीज़ यूज़ करने से पहले पैच टेस्ट ज़रूर कर लें, कान के पीछे थोड़ा सा लगा कर देख लें कि आपको कोई रिएक्शन तो नहीं हो रहा है। चाहे आप मेहंदी लगाते हैं, इंडिगो लगाते हैं या कोई भी नई चीज़ लगाते हैं, तो पैच टेस्ट करने के बाद अगर आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं तो आपको लेना है पहले इंडिगो पाउडर। इसके बाद आपको ऐड करना है मेहंदी। मैं जिस भी ब्रांड की जो भी चीज़ें यूज़ कर रही हूँ आपको कैमरे पे दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं। इन सब का लिंक्स भी आपको दे दूँगी अगर आप चाहते हैं तो। अब मेहंदी आपको लेना है इक्वल क्वांटिटी में, ध्यान रखिएगा मेहंदी मैं ले रही हूँ इक्वल क्वांटिटी में। दो चम्मच या डेढ़ चम्मच के राउंड मैंने इंडिगो पाउडर लिया है और उतना ही मैं लूँगी मेहंदी का पाउडर। आपको वन स्टेप प्रोसेस मैं आज करके दिखा रही हूँ दोस्तों, क्योंकि कई सारे लोग इंडिगो के टू स्टेप प्रोसेस से परेशान हैं। किसी के पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो अड़तालीस घंटों के लिए, दो दिनों के लिए एक ही चीज़ करें। तो मैं आपको वन स्टेप में ये करके दिखा रही हूँ। साथ ही मैं यूज़ करने वाली हूँ आज बीट रूट जूस का। बीट रूट को आपको ब्लेंड कर लेना है, यानी चुकंदर को मिक्सर में कट करके ब्लेंड कर लेना है और छान कर उसका पानी निकाल लेना है। तो आपका ये बीट रूट जूस बन के तैयार है। अब इतना जूस आपको लेना है जितने में ये अच्छा सा बढ़िया सा पेस्ट बन जाए।
यहाँ पे मैंने पिछली बारी चाय का पानी यूज़ किया था, आपको याद होगा। मैं प्लेन वाटर नहीं ले रही हूँ, कलर वाला कुछ पानी ऐड कर रही हूँ ताकि बालों में डार्क सा कलर आए। बीटरूट जूस बेस्ट result आपको देता है, चाहे आप मेहंदी के साथ यूज़ करें, और इंडिगो के साथ क्या देता है ये तो आपको अभी दिख ही जाएगा। तो इसे मिक्स कर लेते हैं और आप देखेंगे एक बिल्कुल ब्लैक सा पेस्ट बनके तैयार है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इंडिगो को पेस्ट बनाने के बाद आपको रखना नहीं होता है, तुरंत से लगा लेना होता है। तो आपको ऐसे ही करना है, इसको छोड़िएगा नहीं। पेस्ट बनाने के तुरंत बाद अपने बालों में आपको अप्लाई कर लेना है। देखिए मेरा यहाँ पे पेस्ट बन के बिल्कुल तैयार है। और मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि वन स्टेप में ही आपको कोई चीज़ बताऊँ ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं हो और अच्छे से अच्छा result आए। चलिए अब इसे अप्लाई कर लेते हैं। तो मैंने आपको अपने सफ़ेद बाल ऑलरेडी दिखा दिए हैं, उतने सेक्शन में बालों के निकाल लूँगी, अलग कर लूँगी और बाकी को क्लच कर लूँगी ताकि वो पीछे रहें। यहाँ पे मैं greyhair पे करके दिखाऊंगी तो आपको ज़्यादा बढ़िया तरीके से पता चल पाएगा कि इसका कैसा result आ रहा है। चाहे तो मैं पूरे बालों में भी लगा सकती हूँ, बट काले बालों पे क्या असर दिखेगा, इसलिए मैं सफ़ेद बालों पे आपको result दिखाऊंगी। ये देखिए रूट से आपको दिख रहे होंगे कि पूरे ग्रे हैं। इस पर आपको एक ब्रश की हेल्प से इस पैक को लगाना है। पैक को लगा लीजिए उतने सेक्शन में, आप पूरे बालों में लगा सकते हैं अगर आपके पूरे बाल सफ़ेद हैं। और एक चीज़ मैं हमेशा भूल जाती हूँ, वैसलीन अप्लाई कर लें अपने हेयर लाइन के आसपास ताकि ये कलर आपके फोरहेड वगैरह पे ना लगे। मैं हमेशा भूल जाती हूँ, अभी मुझे याद आ गया तो मैं आपको लगा कर दिखा रही हूँ। इस तरह से लगाने के बाद फिर आप हेयर पैक लगाएँ। तो मैं इस सेक्शन में आपको लगा के दिखाती हूँ। देखिए अच्छी तरीके से आपको लगाना है। और इसके बाद बालों को पीछे करके रूट्स में भी लगाऊंगी। मैं सोच रही हूँ कि आगे के पूरे बालों में लगा लूँ। वॉश करके दिखाना है आपको, थोड़ा मेसी हो जाएगा बट कोई नहीं, result आपको दिखाना है तो वॉश भी करूँगी। देखिए अच्छे से हेयर पैक लगा लेना है। और इंडिगो की मिथ मत रखिएगा दोस्तों कि केमिकल है। पहले मैं भी ऐसा ही सोचती थी कि कहीं वो मुझे रिएक्ट नहीं करे, मुझे सूट नहीं करे। मैंने जब इसे पैच टेस्ट करके देखा मुझे कोई भी नुकसान नहीं हुआ। और मैं ऐसी हूँ दोस्तों कि मुझे हर केमिकल रिएक्ट करता है। अगर मैं सामने वाले को कलर लगाती हूँ तो भी मुझे लगता है कि मुझे इचिंग हो रही है, मतलब मैं इतनी प्रोन हूँ इससे केमिकल चीज़ों से। तो मैं केमिकल अपने बालों पे नहीं लगा सकती और ना ही मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप कोई भी केमिकल लगाएँ। इंडिगो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, बिना किसी दिक्कत के आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आपको शावर कैप पहन लेना है हमेशा की तरह और दो घंटों के लिए हम इसे ड्राई होने देंगे। दो घंटों के लिए इसको ड्राई होने दीजिए, उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से वॉश करना है। तो चलिए अब यहाँ पे दोस्तों दो घंटे हो चुके हैं। पहले तो मैं अपने स्पेक्स निकाल लूँ, मैं अपने काम में बिज़ी थी। तो इसके बाद मैं अपने शावर कैप रिमूव करूँगी और ये देखिए हमारा पैक भी थोड़ा सा ड्राई हो चुका है। शावर कैप ज़रूर से ज़रूर आप पहन लें। अब मैं वॉश करने वाली हूँ लाइव ताकि आप देख पाएँ इसका क्या result आ रहा है। तो चलिए पिन को ओपन कर लेते हैं और उसके बाद आपको वॉश करके दिखाते हैं।
वॉश करती हूँ। थोड़ा सा मेसी हो जाता है बट मैं आपको दिखाती हूँ इसका result. इंडिगो का जो पानी जब हम वॉश करते हैं पूरा ग्रीन ग्रीन सा रहता है, लेकिन इसमें जब मैंने बीटरूट जूस भी ऐड किया है, साथ ही मैंने मेहंदी भी ऐड किया है, तो आपको बिल्कुल डार्क कलर का पानी दिख रहा होगा। और आई होप बालों में कलर भी बिल्कुल ऐसा ही आए। बहुत ज़्यादा मेसी हो रहा है दोस्तों, तो मैं थोड़ा सा वॉश करने के बाद फिर बाद में पूरा अच्छी तरीके से वॉश करूँगी। अभी आपको मैं इसका result दिखा देती हूँ, इंस्टेंट जो आया है result. और एक टिप मैं आपको और देना चाहूँगी कि आप ऑयलिंग ना करें इंडिगो के बाद, पाँच से छः घंटे अपने बालों को ऐसे ही छोड़ दें पानी से वॉश करने के बाद। ऑयलिंग हम तब करते हैं जब हम सिर्फ मेहंदी लगाते हैं। आपने इंडिगो और मेहंदी लगाई है तो ऑयलिंग मत करिएगा, पाँच छः सात घंटों के लिए बालों को ऐसे ही रहने दीजिएगा, क्योंकि इंडिगो जो है कलर रिलीज़ करता रहता है दिन भर, तो आप ऑयलिंग कर लेंगे तो वो कलर वहीं पर रुक जाएगा। इसलिए पाँच से छः सात घंटों के लिए छोड़ दीजिएगा ऐसे ही, फिर ऑयलिंग करिएगा और नेक्स्ट डे शैम्पू करिएगा। तो यहाँ मैंने हल्का सा वॉश कर लिया है, टॉवल से थोड़ा ड्राई करके आपको दिखाती हूँ। थोड़ा सा मेसी है दोस्तों तो अवॉइड करिएगा, इग्नोर करिएगा आई मीन। और अब देखिए मैं आपको दिखाती हूँ इसका result. देखिए इधर ही मैंने आपको दिखाया था, इसी साइड पे दिखाया था। आप देख सकते हैं बालों का कलर कितना ज़्यादा डार्क है। I know अच्छे से वॉश नहीं हुआ है, बट आप देख सकते हैं बालों में कहीं भी आपको ग्रेपन नहीं दिख रहा है, कहीं भी आपको बाल ग्रे नहीं दिख रहे हैं, वाइट नहीं दिख रहे हैं, देख सकते हैं आप। पिछली बारी आपको फिर भी बाल वाइट दिख रहे थे, दो चार बाल रह गए थे। अभी आप देखिए एक भी बाल आपको ग्रे नहीं दिखेगा, ऊपर से नीचे तक आपको दिखा रही हूँ। ये सिर्फ वन स्टेप में मैंने किया है, जिन लोगों को टू स्टेप से प्रॉब्लम है ये बहुत आसानी से कर सकते हैं। देखिए अब मैं जाती हूँ अच्छे से अपने बालों को वॉश करती हूँ और ड्राई होने के बाद आपको दिखाती हूँ, क्योंकि थोड़ा-थोड़ा अभी इंडिगो मेहंदी लगा रह गया है, तो अच्छे से वॉश करने के बाद आपको दिखाऊंगी। ये देखिए दोस्तों मेरे बाल यहाँ पे आगे से ड्राई हो चुके हैं। आप मेरे बालों का कलर देख सकते हैं, कहीं से भी आपको सफ़ेद बाल नहीं दिख रहे होंगे, बाल रफ एंड ड्राई नहीं दिख रहे होंगे। देखिए स्मूथ एंड सिल्की हैं, जबकि मैंने अभी शैम्पू नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ पानी से ही वॉश किया है। देख सकते हैं आप। एक चीज़ मैं आपको कहूँगी कि अगर आपको darkest black, deepest black colour चाहिए तो आप टू स्टेप प्रोसेस करें, वो तो बेस्ट है ही। बट अगर आपको मेरी तरह डार्क ब्राउन शेड चाहिए, नेचुरल शेड चाहिए, तो आप इस तरह का प्रोसेस फॉलो करें, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ऐसा ब्लैक नहीं चाहिए जो अलग सा लगे, जो लगे कि डाई किया हुआ है। मुझे natural brown colour, dark brown colour पसंद है, मैं वैसे ही करती हूँ, तो आप भी ऐसे ही कर सकते हैं। और आज की वीडियो आपको पसंद आई है, मेरा ये एक्सपेरिमेंट पसंद आया है, एफर्ट्स पसंद आए हैं, तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। इसे ट्राई करके अपना फीडबैक मेरे साथ देना मत भूलिएगा। आज की वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, शेयर करिए वीडियो को, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट और बढ़िया से वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.